हेलो फ्रेंड्स हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास वास्टे का बाद여 ये चिप्टे नमर फॉर रिपोडर्क्टेफ हेल्थ अभी तक हम लोग इस चिप्टे में समझ चुके हैं कि रिपोडर्क्टेफ हेल्थका मुनिंग क्या है 지 church family प्लानींग क्या होजा और हम लोग जन संख् अब इस्फोर्ट के बारे में भी सेप्टर में पढ़ चुके हैं। पिछली क्लास में हम लोग पढ़ रहे थे Contraseptive Methods। Contraseptive Methods का मतलब है कि एक ऐसी विधी जिसका यूज करके Sexual Activity होने के बाद भी गर्वधारन की संभवना से बचा जा सकता है। और इसके लिए हम लोग कई विधी पढ़ चुके थे, कुछ विधी बाकी हैं। Contraseptive Methods का दो विडियो एक पहले बना हुआ था और एक आज का विडियो है। ज़र आसे हम लोग देख लेते हैं कि पिछली क्लास में लोग क्या-क्या पढ़े थे। तो ध्यान से देखना है, Contraseptive Methods में हम बताये थे कि दो विधी में इसको पहले बाढ़ देते हैं, एक है Temporary Method और एक है Permanent Method. यानि कि यदि किसी को साधी के बाद एक, दो या तीन, चार साल के लिए बच्चा नहीं चाहिए, तो वह Temporary Method का यूज़ कर लेगा और यदि किसी का Family पूरा हो गया है, जितना संतान चाहिए था, उतना संतान पूरा हो गया है, अब आगे उसको संतान चाहिए ही नहीं, त तो वह Permanent Method का यूज़ कर लेगा, है कि नहीं, हम लोग Temporary Method में पढ़े थे कि तीन भागों में इसको बांटा गया है, एक Natural Method, एक Barrier Method, एक Chemical Method, और Permanent Method को Surgical Method कहते हैं, तो हम लोग को Total जो पढ़ना है, वो चार विधी पढ़ना है, Natural Method और Barrier Method, तो हम लोग Natural और Barrier Method पिछली क्लास में पढ़ लिये थे, और आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, यह होगा Chemical Method, जड़ा साथ देख लेता है कि Natural Method में हम लोग क्या-क्या पढ़े थे, Natural Method में हम लोग 3 पुढ़े थे, एक Withdrawal Method, फिर Periodic Abstinence, और फिर Lactational, Emenorrhea, बारी-बारी से हम लोग सब के बारे पढ़ होता है, और फिमेल के लिए बहुत कुछ है, जैसे फिमेल के लिए Cervical, Kev, Diaphragm, Waltz, यह सभी होता है, और इन सभी पॉइंट्स को हम लोग पिछली क्लास में, डिटेल्स में पढ़ लिये थे, ठीक है? तो आज जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं, Chemical Method, यानि कि Contraseptive Method का, यह 3 पॉइंट, Chemical Method, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग, Chemical Method, समझ रहे हैं थोड़ा दिहान से, यह जो Chemical Method है, इसमें कुछ Chemical का यूज क्या आता है, इस Chemical Method में, कुछ Chemicals का यूज क्या आता है, खास करके, महिलाओं के द्वारा, इस Chemical Method में, महिलाओं द्वारा, कुछ Chemicals का यूज किया जाएगा, जिसके कारण उसमें, प्रिग्नेंसी के संभवना लगभग समाथ हो जाती है, इस Chemical Method को, इस Chemical Method को, बांट दिया गया है, चार भाग में, केमिकल मेथड को, बांट दिया ग है, चार भागों में, कौन कौन सा, तो एक है, ओरल, कॉन्ट्रासेप्टिव, पिल्स, ओरल, कॉन्ट्रासेप्टिव, पिल्स, दूसरा है, इंट्रा, यूटिराइन, दिवाइसेज, यह हम इसी को, आई, यू, डी भी काते हैं, ठेक है, तिसरा है, इंप्लांट्स, और चौथा है, इंजेक्शन, हम लोग बारी-बारी से सब चीज़ के बारे में पढ़ेंगे, ठेक है, हम बोले कि, केमिकल मेथड में, महिलाओं के द्वारा, कुछ केमिकल्स का यूज किया जाएगा, जिसके कारण उसमें प्रेग्डेंसी की संभावना लगभग समाप हो जाती है, इस केमिकल मेथड को बांट दिया गया, चार भाग में, औरल कॉंट्रासेप्टिव पिल्स, फिर इंट्रा यूटेरैन डिवाइस, फिर इंप्लांट्स और फिर इंजेक्शन, हम लोग बारी बारी से सब चीज़ को डिटल्स में समझते हैं, तो पहला है, ओरल कॉंट्रासेप्टिव पिल्स, फिर इस विधी में महिलाए कुछ टेबलेट खाती है, ओरल कॉंट्रासेप्टिव पिल्स को हिंदिम कहते हैं, मुखिय गर्व निरोधक गोली यहनि कि जैसे कि नाम सुने होंगे कि माला D टेबलेट होता है माला N टेबलेट होता है सहली नाम का टेबलेट होता है तो महिलाए कुछ टेबलेट का यूज करती है जिसके कारण उसमें गर्वधारन की संभावना समाप्त हो जाती है यह जो tablet है यह hormones का tablet होता है इस tablet में hormones पाया जाता है कौन सा hormone रहता है तो यहाँ पर लिखा हुआ है हर point को ठीक से समझ लेना है यहाँ पर लिखा हुआ है combination of progestogen या फिर progestogen and estrogen यह progestogen क्या होता है progesteron hormone होता है न female में बनने वाला एक hormone होता है जिसको बोलता है progesteron तो जब female के body में खुद से hormone बनता है उसको बोलता है progesteron और जब इसी को laboratory में बनाया जाता है तो हम उसको बोलता है progestogen progestogen का मतलब है बनाया हुआ progesteron तो यह जो oral contraceptive pills यानकी जो tablet का यूज क्या जाता है उसमें या तो cable progestogen hormone होगा या फिर दो hormone एक progestogen दूसरा estrogen दोनों का combination होगा mix करके होगा यह जो tablet है यह करता क्या है तो यह सरीर में female body में low level of LH and FSH को उत्पन करेगा यानि कि LH luteinizing hormone और FSH follicle stimulating hormone इस दोनों hormone के level को घटा देगा और जैसे दोनों hormone का level घटा है बस उसमें master cycle का जो timing है वो गड़बड़ा जाएगा सही समय पर नहीं होगा और pregnancy की समभनमान लगभग समाप्त हो जाती है female के body में जो estrogen है, progestron है या फिर LH hormone है या फिर FSH hormone है जो की pregnancy को maintain करता है इस hormone का female body में एक खास मात्रा का होना जरूरी है और जब ये progestrogen या फिर progestrogen और estrogen ये दोनों hormone का combination वाला tablet महिलाएं खाती है तो उसके सरीर में hormone का संतूलन गड़बडा जाता है एक तो hormone का संतूलन गड़बडा जाएगा और इस hormone के वज़े से उसके सरीर में LH और FSH दोनों hormone का level भी घट जाएगा और इस कारण से उसमें pregnancy की संभबना लगभग समाप्त हो जाती है ये जो tablet है, ये दो प्रकार का होता है कुछ tablet है जिसको daily यूज किया आता है और कुछ tablet है जिसको की सब्ता हमें एक बार यूज करना पड़ता है तो use daily और use weekly यानि कि हर रोज खाने वाला tablet और सब्ता हमें एक बार खाने वाला tablet तो जो daily खाने वाला tablet है, वो भी दो या उससे ज़्यादा भी प्रकार का हो सकता है एक है Mala D और एक है Mala N ये tablet का नाम है Mala D नाम का tablet और Mala N नाम का tablet होता है और इसको daily खाया जाता है females के द्वारा इस tablet को daily खाया जाता है जिसके कारण उसमें pregnancy की संभावना समाथ हो जाती है वहीं सब्ता हमें खाने वाला tablet है उसका नाम है सहली तो सहली नाम का tablet जिसको पर सब्ता जो है One Piece खाया जाता है और इसके खाने से भी pregnancy की संभावना लगभग समाथ हो जाती है हम लोग थोड़े इसको और details में समझते है यह जो Mala D और Mala N नाम का tablet है जो की per day खाने वाला tablet होता है इसको खाने का तरीका क्या होता है जरा सिसको ध्यां से समझना है अगर माला D या माला N टेबलेट का एक पत्ता लिया जाता है माला D या माला N टेबलेट का एक पत्ता लिया जाएगा तो ये टेबलेट का पत्ता भी दो टाइट का मिलता है कुछ पत्ता मिलेगा ऐसा जिसमें की 21 टेबलेट रहेगा और कुछ पता ऐसा मिलेगा जिसमें की 28 टेबलेट रहेगा तो यदि 28 टेबलेट है तो पहले उसको खाने का विदी बताता है और फिर यदि 28 टेबलेट है तो उसको भी खाने का विदी हम बताता है यदि 28 टेबलेट है यदि 28 टेबलेट है तो उसको menstrual cycle जो menstrual cycle में जो menstruation का ताइमिंग होता है यान कि first day से लगभग fourth या फिर fifth day तक period bleeding होता है उसी दिन में से यान कि पहला दिन से पाँचमा दिन में से किसी दिन start करना है tablet खाना per day one tablet खाना है और लगातार 21 दिन तक खाना है 28 दिन का period होता है 20 दिन तक tablet को खाना जैसे कि मान लिया कि first day यान कि जैसे bleeding start हुआ तो जैसे bleeding start होगा उसी दिन से एक tablet खाना शुरू कर दिया जाए तो regular एक tablet खाना पड़ेगा और लगातार 21 दिन तक tablet को खाना है 21 दिन में एक पत्ता पूरा खतम हो गया अब 7 दिन का gap ले लेना है यानकि 7 दिन तक कोई दवाई खाना नहीं है और फिर जब 7 दिन बीच जागा यानकि 21 और 28 दिन हो गया और 28 दिन हो जाएगा तो एक menstrual period ए से start होगा तो फिर से tablet खाना शुरू कर देना है यानि कि अगर 21 टेबलेट है तो menstrual cycle का जो first day है वहाँ से start करना है लगातार 21 दिन तक खाना है उसके बाद 7 दिन का gap दे देना है और next period जैसे start होगा तो फिर से अगले पत्ता का tablet खाना शुरू कर देना है तो first दिन एक tablet खान परड़े खाते जाना है फिर 7 दिन का gap देना है तो यह तरीका होता है या फिर एक और तरीका अगर 21 टेबलेट है तो उसको खाने का एक और तरीका है जैसे period start हुआ यह period जब तक रहेगा 4 या 5 दिन तक period रहता है तो माल लिया कि 5 दिन तक period रहता है तो tablet को 5 दिन भी खाना किया जा सकता है पहला से چوتھا दिन तक छोड़ करके यानि कि जो bleeding का time होता है उसमें से किसी भी दिन से start किया जा सकता है तो पहला से चوتھا दिन यदि चोड़ दिया जाए तो पांचवा दिन यदि पहला tablet खाया जाए और फिर Chili दिन फिर दूसरा अगे प्ले लेना है और फिर जब अगला पिरियड के पांच मेय देन से फिर से टेबलेट खाते रहना है तो एकATHAN का ये होता है अब यदि टेबलेट के पत्ते में 28 टेबलेट है ऐसा भी होता है 28 टेबलेट रहेंगा तो 28 टेबलेट में से जो harmon containing टेबलेट होता है वो actual में 21 ही होता है और बांकी जो 7 tablet होता है वो एक तरह से false tablet होता है जिसमें की कोई hormone पाया नहीं जाता है तो उसमें कुछ minerals हो सकता है उसमें sugar हो सकता है तो फिर बात है कि जब hormone containing tablet उसमें मात्र 21 है तो ये 7 extra tablet देने का क्या जरूरी पड़ गया तो 7 extra tablet इसलिए दे दिया आता है ताकि female का per day tablet खाने का एक आदत बना रहे है जैसे कि यदि 21 tablet है तो 21 tablet में से पहला दिन से start करके 21 दिन तक तो एक एक tablet खाते चले गए और फिर जो है 21 दिन के बाद फिर tablet को एक सप्ता के लिए खाना बंद कर दिया जाएगा लेकिन एक सप्ता पूरा हो गया और अगला period भी start हो गया लेकिन इस बीच में चुकी छूट जाता है tablet खाना तो हो सकता है female tablet खाने के लिए भूल जाए कि कौन दिन खाना है कौन दिन छोड़ना है तो इसलिए कंपनी वालों ने क्या किया कि 20 टेबलेट ना दे करके उसको 28 टेबलेट दे दिया गया कि अब एक भी दिन टेबलेट खाना छोड़ना नहीं है परड़े एक टेबलेट खाना ही है तो उसमें से 20 टेबलेट जो होता है शुरू का उसमें हॉर्मोन पाया जाएगा और वही इफेक्टिव टेबलेट होता है और बांकी जो साथ टेबलेट रहेगा वो एक तरह से फॉल्स टेबलेट है उसमें कोई भी हॉर्मोन नहीं है उसमें सुगर हो सकता है मिंडल्स हो सकता है लेकिन कुसमें होर्मोन नहीं पाया जाता है और यह एक्ट्रसेप्टिव मेथड्स के अंतरगत आता भी नहीं है जो सुरू का ECIS टैबलेट है वहीं ECIS टैबलेट वाला भी पता मिलता है 18 टैबलेट वाला भी पता मिलता है और दोनों को किस तरह से खाना रहते हैं बता दिये जरा साथ देख लेते हैं और यहाँ पर क्या क्या लिखा गया है माला D और माला N के बारे में लिखा गया है कि regular 21 days from menstruation then 7 days gap यहाँ कि अगर 21 टेबलेट है तो menstrual cycle के शुरुवाती 21 दिन तक per day एक टेबलेट खाना है और फिर 7 दिन का फिर gap ले लेना है और यह टेबलेट काम किस तरह से करता है इसके बारे में तरह से जान लेना है यह टेबलेट जो है working इस टेबलेट का working क्या रहता है control, ovulation and implantation ovulation हम लोग समझते हैं न ovary से ovum का निकलना का लाता है ovulation तो यह टेबलेट जो खाया जाता है तो ovulation control हो जाएगा ovulation कम होगा ovulation ऐसा नहीं है कि ovulation time पर होई जाएगा ovulation control होगा और अगर कभी ovulation होता है ovulation हो भी सकता है तो ovulation जब होगा और अगर fetalization भी हो गया तो fetalization होने के बाद जो implantation होता है यहनकि blastocyst वाला जो embryo है वह endometrium से चिपकता है न तो उसको बोलता है implantation अगर ovulation हो गया fetalization हो गया तो यह टेबलेट implantation को रोक देगा और फिर क्या करता है cervix mucous thick थिक यहनकि उसको ज़्यादा मोटा कर देता है cervix mucous हम किसको बोलते है cervix होता है न यूट्रस का जो निचला part है उसको बोलते है cervix तो cervix में कुछ गाढ़ा-गाढ़ा पदार्थ पाया जाता है उसको और ज़्यादा गाढ़ा कर देगा यह जो टेबलेट है cervix के mucous को और ज़्यादा गाढ़ा कर देगा थिक कर देगा जिसके करण वजीना का स्पर्म उपर चड़ी नहीं पाता है वो रास्ता पुरा गाढ़ा-गाढ़ा म्यूकस से जो है भर जाता है इस वज़े से स्पर्म वजीना से आगे उपर सर्विक्स होते हुए यूटरस और फिर पेलोपियन ट्यूब में पहुँच ही नहीं सकता है या फिर पहुँचने का चांज थोड़ा कम हो जाता है तो यह जो टेबलेट है यह कंट्रूल, ओभिलेशन और इंप्लांटेशन दोनों को कंट्रूल करेगा और सर्विक्स मुकस को ठिक करेगा इसके बाद जो सब्ता में टेबलेट खाया जाता है वो है सहली नाम का टेबलेट तो सहली नाम के टेबलेट को बनाया गया था CDRI लखनों में यह CDRI क्या है? तो Central Drug Research Institute लखनों में मौझूद है CDRI का फुल फॉर्म है Central Drug Research Institute यह कहाँ पर है? लखनों में है तो इसी संस्था में सहली नाम के टेबलेट का निर्मान किया गया था और सहली नाम का टेबलेट सब्ता ही टेबलेट है सब्ता हमें एक बार खाया जाता है लेकिन जब डॉक्टर किसी फिमेल को सहली टेबलेट खाने का सलाह देता है तो कहा जाता है कि सुरुवाती तीन मेहना तक सुरुवाती तीन मेहना तक सब्ता में सहली का दो टेबलेट खाना है और जब तीन मेहना पूरा हो जाएगा तो फिर पर सबता एक टेबलेट खाना है तो यहाँ पर लिखावा है Twist a week for first three month यानि की शुरुवाती तीन मेहना तक इस टेबलेट को यानि की एक सबता में दो पीज खाना है और तीन मेहना पूरा होने के बाद हर सबता एक टेबलेट खाना है तो ये सब फिमेल्स द्वारा यूज किया जाने वाला टेबलेट है और इस टेबलेट में हॉर्मोन पाया जाता है जिसके कारण उस फिमेल में प्रेग्नेंसी की समभावना समाफ्त हो जाती है और इसी मेथड को हम कहते हैं औरल कॉंट्रासेप्टिव पिल्स मुखी गर्भ निरोधक गोली तो उमीद है कि ये पॉइंट समझ में आगया होगा आगया बढ़ता है अब अगला है इंट्रा यूटिराइन डिवाइसेस या फिर इसको बोलता है आई यूडी हिंदी में कहते हैं अंतह गर्भासई युक अब क्या क्या लिखा वह सब चीज समझ में आ जाएगा इस फिगर में हम देख रहे हैं कि ये फिमेल डिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक पार्ट है यहां पर ये यूट्रस है और इस यूट्रस में कॉपर टी लगा हुआ है इस यूट्रस में एक टी सेप का एक डिवाइस यहाँ पर sit कर दिया गया है इसको हम कहते है copper tea copper tea का नाम सुने है copper tea का नाम सुने होंगे कि females copper tea का यूज करती है जिसके करण उसमें गर्वधारन की संभावना समाप तो हो जाती है और copper tea का यूज अपने देश में काफी ज़्यादा यूज होता है और जिसको एक लंबे समय तक संतान नहीं चाहिए क्या फिर दो बच्चों के बीच एक लंबे समय का अंतराल चाहिए उसके लिए ये copper tea method काफी ज़्यादा important होता है तो copper tea को हम लोग थोड़े details में समझ लेते हैं एक image देखते हैं ये सब हम पढ़ करके बताएंगे यहाँ पर हाथ से बनावा एक image है इसको थोड़ा दियान से समझना है ये female reproductive system का एक figure है और इसमें यहाँ uterus है uterus के अंदर एक T-shape का device set कर दिया गया है जिसको हम कहते है copper tea ये कहलाता है ये कहलाता है यही है copper tea ठीक है तो copper tea ये plastic या metal का बना हो सकता है और इसके उपर copper का wire लिप्टा हो रहता है T-shape का एक device है जिसके उपर copper का wire लिप्टा हो रहता है तो जो expert doctor है या फिर जो अनभेवी nurse है उसके द्वारा female के वजीना के रास्ते से होते हुए जो female का uterus है जो uterine cavity अंदर में वहां तक इस copper tea को पहुँचा दिया आता है copper tea को doctor या अनभेवी nurse के द्वारा female के वजीना के रास्ते पहुँचा दिया आता है uterus के अंदर अब यह जो copper tea है इस copper tea के working को हम लोग जरूर समझेंगे अभी इस figure में हम देख रहे हैं कि copper tea से दो tail like structure दो धागा जैसा structure यहां पर निकला हुआ है और यह जो धागा जैसा structure है यह वजीना तक आ गया है यह जो धागा जैसा structure है यह वजीना तक आ गया है तो इस धागे का क्या यूज है इसको जरूर समझते है यह धागा इसलिए लगाया गया है और वजीना तक इस धागे को इसलिए पहुँचाया गया है ताकि जिस female में इस copper tea का यूज हुआ है वह female अपने अंगुली के माध्यम से वजीना में इस धागे को महसूस कर सके यह जो फिमेल अपने यूटरस में copper tea set करवाई है वह अपने अंगुली को वजीना में डालेगी और अंगुली से इस धागे को छू करके देखेगी कि यह धागा है या नहीं है यदि यह धागा है मतलब copper tea से ही सलामत यहाँ पर है कभी कभी क्या होता है कि copper tea तो set कर दिया गया कभी कभी ऐसा होगा कि copper tea automatic यूटरस से बाहर निकल जाएगा वह जीना से बाहर निकल करके गिर जाता है copper tea कोई बहुत बड़ा structure नहीं होता है copper tea एक छोटा से structure है जैसे machis का तीली होता है तो machis के तीली से थोड़ा सा बड़ा होता है हलांकि यह जो यूटरस है इस figure में यूटरस जो इतना बड़ा बनाए हुए है female का यूटरस भी इतना बड़ा होता नहीं है यूटरस भी छोटा होता है copper tea का भी size बहुत ही छोटा होता है तो लगवग इसी size का copper tea होता है और ये जो copper tea है कभी कभी क्या होता है set करने के बाद भी इस वजिना के रास्ते गिर जाता है निकल जाता है तो जब निकल जाएगा तो फिर ये धागा भी नहीं रहेगा और अगर धागा महसूस किया जाता है मतलब कि यहाँ पर copper tea सही सलामत है और अगर धागा यहाँ महसूस ना हो अगर female को यहाँ पर धागा का पता नहीं चले तो फिर इसका मतलब यह है कि या तो copper tea यहाँ से गिर चुका है या फिर कभी कभी ऐसा होता है कि ये copper tea indometrium में धस जाता है कभी कभी ये copper tea indometrium में धस जाता है जिसके कारण ये धागा अंदर खिचा जाता है जब अंदर चला जाएगा तो female को अपने अंगली के माध्यम से धागा महसूस नहीं होगा और फिर उसको फिर डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा तो इसलिए धागा लगया गया है तो जब copper tea को female की uterus में set कर दिया जाता है तो इसका working कुछ इस तरह का रहेगा कि ये pregnancy की संभाबना को समाप्त कर देता है market में कुछ ऐसा copper tea है जिसको एक वार अगा set कर लिया जाए तो वह 3 साल तक लगातार pregnancy को खतम कर देगा कुछ ऐसा भी copper tea है जिसको यूज करने के बाद 5 साल तक pregnancy रूख जाएगा कुछ ऐसा भी copper tea है जिसका यूज करने के बाद 10-10 साल तक भी pregnancy की संभाबना समाप्त होयाती है तो जिसको एक लंबे समय के लिए बच्चा नहीं चाहिए या फिर दो बच्चों के बीच एक लंबा टाइम का अंतर चाहिए उसको डॉक्टर सेजेस्ट करता है copper tea और अपने देश में copper tea काफी ज़्यादा यूज किया आता है तो थोड़ा सा पीछे देख लेता है यह जो copper tea है यह uterus के अंदर सेट किया जाने वाला एक डिवाइस है और copper tea के ही समान कई डिवाइस है जैसे copper tea हम लोग नाम सुनते हैं कि copper tea होता है female यूज करती है तो copper tea के जैसा और भी कई प्रकार का डिवाइस है जो कि copper tea से ही काफी ज़्यादा मिलता जो उता रहता है और इन सभी का यूज बर्थ कंट्रोल के लिए किया जाता है तो यहाँ पर देखते हैं क्या लिखा हुआ है कि intrauterine devices या फिर IUD जो है यह uterus के अंदर सेट किया जाने वाला कुछ device होता है जिसके कारण की बर्थ कंट्रोल हो जाएगा इंसर्टिड बाइ डॉक्टर्स और एक्सपर्ट नर्सेस इन दी uterus थ्रो वजीना यानकी डॉक्टर या फिर एक्सपर्ट नर्स के दौरा इसे वजीना के मध्यम से फिमेल की uterus में सेट कर दिया जाता है यहाँ पर है types of IUD यानि intrauterine device जो है कितने प्रकार का होता है तो तीन टाइप का होता है जैसे कि copper tea के बारे हम बोले है न copper tea के जैसा और भी कई प्रकार का device है जिसका huge uterus के अंदर किया जाता है तो हम इस IUD को तीन भाग में बांट देते हैं एक है non-medicated IUD दूसरा है copper releasing IUD तिसरा है hormone releasing IUD जो non-medicated IUD है उसमें कोई medicine नहीं होगा तेक है यह जो non-medicated IUD है इसमें कोई medicine नहीं होता है और इसका example है lipis loop अब यह lipis loop क्या होता है यह lipis loop क्या होता है तो थूड़ा सा देख लेना है यह lipis loop है क्या चिए दखना है जैसे कि copper T T shape का होता है तो lipis loop जो है यह कुछ इस shape का होता है तेक है lipis loop कुछ इस shape का होता है ऐसा lipis loop का use prior नहीं किया जाता है यह उतना प्रचलित नहीं हो सका तो लिपेश लूप का यूज लगवग लगवग नहीं के बराबर होता है लेकिन कि हम लोग जब पढ़ रहे हैं तो लिपेश लूप इस तरह का लूप लाइक की स्ट्रक्चर होता है अगर इसको भी यूटरस के अंदर सेट कर दिया जाए तो प्रेगनेंसी की समभवना समापत हो जाती है फिर है कॉपर रिलीजिंग आई यूडी जिसे कॉपर आयन रिलीज होगा तो इसका एक्जामपल है एक हो गया कॉपर टी एक हो गया अब यह कॉपर टी जो है यह कैसा होता है यह तो टी सेप का होता है कॉपर टी टी सेप का होता है कॉपर सेवन कैसा होता है तो कॉपर सेवन सेवन टाइप का होता है जैसे यह सेवन सेप का होना जैसे कॉपर टी है तो टी इस तरह का होता है कॉपर सेवन का स्ट्रक्चर कैस होगा seven type का होता है और यह multi load 365 कैसा होता है तो multi load 365 कुछ ऐसा होता है यह भी T set का ही होता है थड़ से round type का रहेगा तो multi load 365 इस तरह का होता है और यह तीनों यानि की copper T, copper seven multi load 365 इन सब में copper का यूज किया गया है और जब इसको uterus में set किया जाता है तो उसे copper iron release होता है और copper iron जब release होगा तो यह sperm को यानि कि जब वजीना के माध्यम से उपर sperm चड़ेगा तो यहां से copper T हो चाए copper seven हो चाए multi load 365 हो इससे copper iron release होगा और यह copper iron क्या करता है यह sperm को मारने का काम करेगा इस पर्म की गति को भी कम करने का काम करता है जिसके कारण सही टाइम पर फैलोपियन ट्यूब में इस पर मों पहुँचेगा नहीं और fat lesson का चांस घट जाता है तो copper T, copper seven, multi load 365 यह तीनों का structure थोड़ थोड़ा हम यहां दिखाने का कुछिस कर रहे हैं यह तीनों copper releasing iod है इसके बाद hormone releasing iod यानि कि कुछ iod ऐसा होता है कुछ ऐसा device है जो की hormone release करेगा उसको बोलेंगे hormone releasing iod तो कौन-कौन है तो एक है progesta cert और एक है LNG20 अब यह progesta cert और LNG20 कैसा होता है तो बिलकुल copper T के ही समान है नाम अलग-लग जरूर है लेकिन की confused नहीं होना है कि कैसा होता है यह progesta cert भी बिलकुल T-shape का यहनकी copper T के समान होता है LNG20 भी यह T-shape का होता है तो progesta cert LNG20 यह दोनो copper T के ही समान होता है लेकिन इससे hormone थोड़ थोड़ रिलीज होते जाएगा जिसके वज़े से pregnancy की संभवना समाप्त जाती है LNG20 का यहां पर full form लिखा गया है LNG20 का full form है LNG20 यह progesta cert LNG20 यह दोनो hormone releasing IUD है एक्जाम में इस तरह से question आ सकता है कि निम्न में से कौन copper releasing IUD है तो याल रखना है कि copper releasing IUD में तीन नाम है एक copper T, एक copper 7 और एक multi load 375 ऐसा भी question आ सकता है कि निम्न में से कौन hormone releasing IUD है तो hormone releasing IUD में दोन आम याद कर लेना है एक है progesta cert और एक है LNG20 दोनों का जो shape है वो copper T के ही जैसा होता है और इन में से किसी भी IUD को जब uterus में sit कर लिया जाता है तो उस female में एक लंबे time के लिए pregnancy की संभवना समाप्त हो जाती है तो यहाँ पर working का कुछ तरीका हम देख लेते हैं कि किस तरह से यह work करेगा हम देख रहें यहाँ working में कि जब इस device का यूज किया जाएगा तो फिर क्या होगा phagocytosis of sperm यह उपर तीर देने का मतलब है कि increase हो गया बढ़ गया उपर तीर देने का मतलब है कि बढ़ गया और नीचे तीर देने का मतलब है कि घट गया तो phagocytosis of sperm बढ़ जाता है जब IUD का यूज किया आता है तो phagocytosis of sperm बढ़ जाएगा यह phagocytosis का क्या मतलब है जब भी हमारे स्रीर में कोई bacteria परवेस करता है ध्यान से समझना क्या बोल रहे है जब हमारे स्रीर में बाहर से कोई bacteria या कोई virus हमारी बढ़ी में पहुंचता है तो जो हमारे immune system का पार्ट है ना हमारे blood का WBC वह WBC बहुत ज्यादा active हो जाएगा वह खोशते रहता है कि कहां पर कोई बाहरी सेल बाहरी सेल सरीर में कहां पर गया उसको जाकि तुरंत मारने का काम करता है जब हमारा immune system किसी बाहरी सेल को मारने का परियास करता है तो इस process को हम कहता है phagocytosis यानि हमारे blood का WBC कोई बाहर का सेल अगर आया उसको अगर मारने का परियास करें तो उसको बोलता है क्या phagocytosis तो यह जो copper T है यह जो copper T या फिर कोई भी IOD है जो कि बाहर से बाहरी वातावरन से female के बड़ी में डाल दिया गया तो female के बड़ी में जो WBC है वह alert होया था कि कुछ बाहर से आ गया है बाहर से कुछ आ गया है अब क्या आया है तो उसको क्या करना है मारना है हलाकि male का जब sperm फिमेल बड़ी में पहुंचता है तो वह sperm फिमेल बड़ी का तो कोई पार्ट नहीं है वह sperm तो मेल का न पार्ट है मेल बड़ी में बना था फिमेल में तो इस्पर्म बनता है नहीं तो जैसे इस्पर्म फिमेल बड़ी में पहुंचता है तो female body के लिए इस्पर्म बाहरी सल होता है एक जिसे बेक्टरिया कोई बाहर से आता है तो phagocytosis का process शुरू हो जाएगा WBC जो है बेक्टरिया को मारने लगेगा उसी तरह से जब भी normal condition में जब male का इस्पर्म female body में पहुंचता है तो female body का जो WBC है वो इस्पर्म को मारना सुरू कर देता है चुकि इस्पर्म female body का actual part है नहीं वो male का part है तो इस्पर्म female body के लिए बाहरी structure हो गया जिसे बाहर से इस्पर्म पहुंचेगा तो female body का जो WBC है वो इस्पर्म को क्या करेगा? मारने लगेगा लेकिन यहां तो पहले से copper T आ गया है तो पहले से जब copper T आ चुका है या फिर कोई भी iod का यूज़ कर लिया गया तो WBC को तो ऐसा लगता है ना कि कुछ ना कुछ पहले से आ गया है तो वो ज़्यादा alert रहेगा और जब यह ज़्यादा alert रहेगा और उस टाइम में यदि copulation होगा और sperm यहाँ पहुचेगा तो उस sperm को तो WBC और जल्दी यल्दी खाएगा जल्दी यल्दी नस्ट कर देगा क्योंकि यहाँ copper T का जब यूज किया गया तो WBC पहले से ही alert था क्यों कुछ बाहर सा गया पहले से इंतियार में था कि क्या आगया उसको ढूंडो उसको मारो तो फिर यहाँ पर पहुंचता है sperm जैसे sperm पहुंचेगा वैसे फटा फट इस sperm को क्या करेगा मारना शुरू कर देगा तो हम बोलें कि उसी को बोलता है phagocytosis तो इसका working का तरीका है कि phagocytosis of sperm को बढ़ा देगा इसका बाद motility of sperm को घटा देगा यान कि जो copper iron release होता है copper tea से वह copper iron क्या करता है sperm की गती को slow करेगा तो motility of sperm का मतलब sperm की गती उसको slow कर देगा सही समय पर fallopian tube में पहुँचने ही नहीं देगा जब सही समय पर fallopian tube में पहुँचेगा नहीं तो फिर pregnancy का chance यानि fat lesson का chance खतम हो जाएगा फिर है fertilizing capacity of sperm को घटा देगा यानि sperm में जो fat lesson करने की छमता है उसको घटा देता है और फिर यदी इतना होने के बाद भी fat lesson हो जाए यदी इतना होने के बाद भी fat lesson हो जाए तो फिर ये implantation को रोख देगा control implantation याद रखना है कि अगर uterus में बाहर से कोई भी चीज़ पड़ा हुआ है चाहे copper T डाल दिया जाए चाहे copper 7 डाल दिया जाए या फिर कोई भी IUD अगर uterus के अंदर डाल दिया जाए तो ये uterus implantation को support नहीं करता है यनकी fat lesson के बाद जागोट बनेगा जागट से embryo बनेगा और वह embryo जब blastocyst के form में रहेगा तो blastocyst को endometrium से चिपकना चाहिए और देब ये चिपके का चिसको बोलेंगे implantation लेकिन कि यहाँ पहले से क्या है copper T है तो पहले से uterus में अगर कोई भी चीज कोई बाहरी structure अगर uterus के अंदर पहले से present रहेगा तो फिर ये uterus implantation को support नहीं करता है और इस वज़े से implantation control हो जाता है तो अगर कुस्टना जाए कि copper T क्या चीज को है यानि कि जब sperm nest होगा sperm का speed घड़ जाएगा तो fertilizing capacity घड़ जाएगा यानि कि ये जो copper T है इसका प्रथम work है कि यह fertilization को रोकता है लेकिन 100% नहीं रोकता है कई बार fertilization हो जाता है और अगर fertilization हो गया तो फिर ये implantation को रूख देगा और जैसे implantation रुख गया मतलब pregnancy की समभाबना समाप्त हो गई है कि नहीं तो copper T का use करने से pregnancy की समाप्त होती है अगर कुछ सनाता है कि copper T क्या चीज़ को रोकता है तो बोलेंगे fertilization को रोकता है ये निसेचन को रोकता है अगर option में fertilization नहों तो फिर हम second point की अगर चुन नहों तो हम बोलेंगे कि यह implantation को रोकता है अब copper T के बारे में एक खास बात और जान लेना है अच्छा थोड़ा सा हम copper T पर आते हैं जरा सा हम लोग देख लेते हैं emergency contraceptive pills अभी जैसे कि हम बताए कि जिसको लंबे समय के लिए बच्चा नहीं चाहिए या फिर जिसको दो बच्चों के पीश एक ज़्यादा time का अंतर चाहिए उसके लिए IUD एक अच्छा device होता है उसका यूज करने से एक लंबे समय तक यानि कि discipline की copper T 3 साल, 5 साल, 10 साल तक बर्त कंट्रोल कर सकता है लेकिन ऐसा कुछ हो जाए कि unprotected intercourse हो जाए या फिर किसी का rape हो जाता है यानकि emergency condition आ गया कि किसी कब जिसे किसी female का rape हो गया उसको तो बच्चा नहीं चाहिए या फिर कोई unprotected intercourse हो गया बिना condom का यूज किये हुए या और कोई device का बिना यूज किये हुए जो है intercourse हो गया copulation हो गया तो उस condition में pregnancy की संभवना तो रहती है तो pregnancy की संभवना को समाप करने के लिए क्या है तो एक है emergency contraceptive pills ये emergency contraceptive pills क्या होता है तो एक tablet market में मिलता है जिसका नाम है unwanted 72 tablet unwanted 72 tablet जैसे कि अगर copulation होता है unprotected copulation हुआ fandom का यूज नहीं किया गया या किसी और method का यूज नहीं किया गया अब वहाँ पर pregnancy का संभवना है लेकिन pregnant होना नहीं है pregnancy की संभवना को समाप करना है तो उसके लिए एक tablet मिलता है जिसको बोलता है unwanted 72 tablet और इस tablet को copulation के बाद 22 घंटा के अंदर खाना होता है बस एक tablet खा लिया जाए जिसको बोलता है unwanted 72 tablet और इसको खाने से जो pregnancy की संभवना हो सकती थी वो संभवना समाप्त हो जाती है यदी यदी unprotected intercourse होआ या फिर किसी का rape हो गया वहाँ पर जो है pregnancy का chance है तो उस pregnancy के संभवना को समाप्त करने के लिए एक तरीका तो हो गया unwanted 72 tablet का यूज़ कर लिया जाए 72 घंटा के अंदर अंदर या फिर एक और तरीका होता है कि copper T का यूज़ कर लिया जाए या फिर IUD का यूज़ कर लिया जाए जैसे कि sexual activity हुआ अब या उसको बच्चा नहीं चाहिए तो या तो वह unwanted 72 tablet खाले या फिर अपने uterus के अंदर copper T सेट कर वाले तो ऐसा करने पर उसमें pregnancy की संभवना समाप्त जाती है यह वाद समझ में आया अब बात है कि copper T या फिर किसी भी IUD का अगर यूज़ कर आता है तो क्या उस female में bleeding होता है menstrual cycle संपन होगा अगर copper T वगरे सब का यूज़ कर आता है तो menstrual cycle होता है menstrual cycle थोड़ा कंट्रोल होगा लेकिन ऐसा नहीं कि बिल्कुल कंट्रोल हो जाएगा menstrual cycle बिल्कुल होगा ठीक है और कभी कभी जैसे कहम बोलता है कि copper T का यूज़ किया आता है pregnancy की समभवनों को समप करने के लिए तो कभी कभी ऐसा होता है कि copper T का यूज़ करने के बाद भी fat lesson होगा और fat lesson के बाद implantation भी हो जाता है लेकिन copper T यदि लगा हुआ है अगर copper T का यूज़ कर लिया गया है और उसके बाद भी यदि कभी कभी implantation हो जाए contraceptive का जो जितना भी method है सभी method का failure होने का chance रहता है जितना भी method हम लोग पढ़े जिसके हम लोग natural method पढ़े तो natural method को failure होने का पूरा chance रहता है इसके बाद हम लोग barrier method पढ़े तो barrier method भी 100% secure नहीं है जैसे हम लोग पढ़े कि male condom का use होता है तो कभी कभी male condom fat भी जाता है और फिर vagina में cement discharge हो जाएगा उसके वज़े सी pregnancy का chance बन जाएगा है ना तो जैसे हम लोग cervical cap पढ़े थे हम लोग diaphragm पढ़े थे walts के बारे में पढ़े थे सब का failure rate होता है उसी तरह से ये copper tea का भी failure rate होता है copper tea भी फेल कर सकता है तो जैसे कि बोलते हैं कि copper tea fat lesson को रोकता है अगर fat lesson हो जाए तो implantation को रुकेगा लेकिन कि copper tea के रहते हुए कभी कभी implantation भी हो जाता है और यदी copper tea के रहते हुए implantation हो गया copper tea के रहते हुए यदी implantation हो गया तो वह बच्चा निशित रूप से कुछ समय के बाद मर जाएगा हुआ बच्चा COPPAIR T के रहते-धे यहां पर विक्सित नहीं हो सकेगा जैसे कि COPPAIR T है और IMPLANTATION हो गया अब फिमेल का मन हो गया कि हम इस बच्चे को जन्म देना चाहते हैं हम इस बच्चे को जन्म देना चाहते हैं तो फिमेल को ये COPPAIR T निकलवाना पड़ेगा क्योंकि copper tea रहेगा तो बच्चा का development यहां पे सीख सही से होगा ने और जब वो doctor के पास जाएगी वह लेगी copper tea मेरा निकाल दीजिए क्योंकि हम इस बच्चे को जन्म दना चाहते हैं तो जैसे ही doctor copper tea को निकालेगा वैसे उसका बच्चा भी नस्ट हो जाएगा copper tea को जैसे निकाला जाएगा वैसे उसका बच्चा भी नस्ट हो जाएगा है ना तो बच्चा तो नस्ट हो जाएगा निक copper tea का यदि यूज किया गया और कभी अगर implantation हो भी गया तो भी उस बच्चे को नस्ट होना तय है ठीक है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि copper tea का यूज करने के बाद भी जब implantation हो जाता है तो बच्चा ठीक ठाक तरीका से विक्सित हो जाएगा कभी कभी rare case में ऐसा होता है कि copper tea का यूज करने के बाद भी implantation होने के बाद बच्चा यहां पर ठीक ठाक तरीके से विक्सित हो जाता है और जब 9 मन्त के बाद बच्चे का जन्म होता है तो जन्म के साथ-साथ ये कौपर्टी भी बाहर आ जाएगा और एक जिवित बच्चे का जन्म हो जाता है तो सायद ही ऐसा होता है तो फिल्योर रेट तो इसका भी है यनकी जितना भी अभी तक हम लोग विधी पढ़ रहे हैं सब का फिल्योर रेट होता है कोई भी पुरा-पुरी सेक्योर मिथड नहीं है तो उमीद है कि ये intrauterine devices समझ में आ गया होगा ठीक है हम लोग emergency contraceptive pills भी पढ़ लिए और ये structure भी देख लिए इसके बाद है implants और injection ये implants और injection जो है ये इसमें भी hormone ही पाया जाता है अब ये सब नया नया type का नाम है लगता होगा कि क्या है नहीं है तो हम बताते हैं क्या है ये जो implants है बिल्कुल माचिस के तीली के समान होता है जैसे माचिस का तीली जिस type का होता है जिस size का होता है उसी type का जैसे यहाँ पर हमें एक figure बनाए हैं कि implants लिखें यहाँ पर implants यान कि एक बिल्कुल माचिस के तीली के जैसा एक टुकडा होता है माचिस के तीली के समान ही एक टुकड़ा होता है हम इसी को कहते हैं इंप्लांट्स और इसके अंदर में हॉर्मोन पाया जाता है जैसे हम लोग ओरल कॉंट्रासेप्टिप पिल्स पढ़े हैं उसी तरह से वर्क करता है इंप्लांट्स और इंजेक्शन तो हॉर्मोन कंटेनिंग ये इंप्लांट्स और इंजेक्शन होता है तो माचिस के तीली के जैसा एक टुकड़ा होता है और इसमें हॉर्मोन पाया जाता है और इसको फिमेल यूज़ करती है किस तरह से यूज़ किया आता है किस तरह से यूज़ करना पड़ता है तो डॉक्टर इसको set करेगा एक माचिस के तिले जैसा implant है डॉक्टर क्या करेगा फिमेल का जो left arm है जो बाया हाथ है इसका मेरे हाथ पर ध्यान देना यहाँ जो बाया हाथ है तो यहाँ पर जैसे माचिस का एक टुकड़ा है तो उसी टाइप का implants है तो यहाँ पर एक हलका छोटा सा छेद किया आता है फोड़ा नजदिक आ जाता है यहाँ पर छोटा सा छेद किया आ जाएगा और छेद करके इस माचिस के तिले जैसे implant को इस skin के अंदर डाल करके इधर से सेट कर देता है तो एक लंबा सा इतना बड़ा टुकड़ा जो है इसकीन के अंदर डाल दिया आता है और जब ये इसकीन के अंदर में डाल दिया जाएगा तो एक छोटा सा छेद होगा उसके माध्यम से अंदर डाल दिया आता है और ये जो है लगभग तीन से चार साल तक इससे हॉर्मोन निकलते रहेगा और तीन से चार साल तक प्रेगनेंसी की स्थमभवना लगभग लगभग समाप्थ हो जाती है तो यह जो implants है उसको implant क्या आती यानकि अंदर डाला आता है किस के अंदर तो under the skin of female तो female के हाथ में का जो बाँ है उस बाँ के अंदर में डाल दिया आता है और इससे थोड़ थोड़ करके हार्मोन निकलते रहेगा तीन से चार साल तक हार्मोन निकलेगा और वो हार्मोन फिमेल में प्रेगनेंसी की समामना को समात कर देता है और फिर उसको डॉक्टर के माध्यम से उसको निकलवाना भी पढ़ता है हनाकि इन चीजों का यूज बहुत कम होता है लेकिन जब लोग पढ़ते हैं तो सारी बिदी को पढ़ देता है अब फिर इसी तरह से हैं इन्जेक्शन यानकि कुछ हार्मोन का इन्जेक्शन होता है अगर फिमेल हार्मोन का इन्जेक्शन ले ले तो इन्जेक्शन लेने के बाद क्या होगा उसमें तीन महिना तक प्रेगनेंसी की समभवना समात कर आती है जो injection है उसका यूज़ करके तीन मेना तक pregnancy की समभबना से बचा जा सकता है तो implants injection हो गया यानि कि हम लोग जिसे बोले कि chemical method में oral contraceptive pills हम लोग पढ़ लिए intrauterine devices पढ़ लिए implants हो गया injection हो गया यानि कि हमारा temporary method पूरा हो गया temporary method का मतलब है जब तक विधी का यूज किया जाएगा तब तक birth control होगा विधी का यूज करना बंद कर लिया जाए तो फिर से बचे का जन्म हो जाएगा अब एक method बचा हुआ है surgical method जो की permanent method है permanent method का मतलब है कि अगर एक वार विधी का यूज कर लिया जाए तो जीवन भर के लिए birth control हो जाएगा उसको फिर आगे कभी बच्चा होगा ही नहीं तो ये method डॉक्टर उसको suggest करता है जिसका की family पूरा हो गया जिसके दो बच्चे पूरे हो गया है डॉक्टर उनको बोलेंगे कि आप जो है surgical method जो है अपनाईए पती और पत्नी दोनों में से किसी एक के द्वारा इस method का यूज कर लिया जाए दोनों के द्वारा यूज ने करना है इनकी पती या पत्नी दोनों में से कोई भी एक इस method का अगर यूज कर ले इस surgical method को sterilization भी कहते हैं या फिर इसको हिंदी में नस्बंदी या बंधिया करन भी कहते हैं और जैसे हम बोले कि इस method का यूज तब किया जाता है जिसका family पूरा हो गया है अब उसको आगे कोई बच्चा चाहिए ही नहीं उसके लिए ये technique का यूज किया आता है ये surgical method दो प्रकार का होता है एक है vasectomy एक है tubectomy vasectomy को हम पुरुस नस्बंदी कहते हैं और tubectomy को हम महिला बंधिया करन कहते हैं vasectomy को पुरुस नस्बंदी कहेंगे और tubectomy को महिला बंधिया करन कहेंगे तो जैसे हम बोले कि पती और पतनी दोनों में से कोई एक पार्टनर इस मेथड का यूज़ कर ले जीवन फर बर्द कंट्रोल हो जाएगा या तो पती मेथड का यूज़ कर ले या फिर पतनी मेथड का यूज़ कर ले दोनों को मेथड यूज़ करने का कोई ज़रूरी नहीं है एक से भी काम चल जाता है अब ये वासेक टोमी यानि पुरुस नस्बन्नी में होता क्या है इस figure को देखना है ये male reproductive system का figure है जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ये testis है ये testis है testis में क्या बनता है? sperm बनता है testis में बनावा sperm कहां जाएगा? apidymis में apidymis से कहां जाएगा? वास difference में अभी ये कटा हुआ है अगर ये सटा हुआ रहेगा पूरा joint रहेगा तो वास difference से sperm फिर आगे बढ़ेगा और आगे बढ़ते बढ़ते धिरे दरे यूरित्रा सो करके इस penis के यूरित्रल और फिस से बढ़ी से बाहर सिमेन की रूप में निकलता है तो दो testis दोनों तरब से इस परम बन करके apidymis में apidymis से वास difference वास difference से फिर आगे बढ़ेगा और यूरित्रा सो करके फिर सिमेन की रूप में वो बढ़ी से बाहर निकलता है तो ये जो वासक टूमी है इस वासक टूमी में क्या करता है एक हलका सा छोटा सा operation होता है और हलका सा operation करके क्या करता है कि मेल के दोनों वास्ट डिफरेंस को हलका कट कर दिया आता है और कट करके धागे से बांध दिया आता है ध्यान से समझना है कि मेल के दोनों वास्ट डिफरेंस को एक छोटा स्वाप्रेशन होता है जिसके माध्यम से male के दोनों side के was difference को cut कर दिया आता है और उसको धागे से बांध दिया आता है ऐसा करने से testis में बना हुआ जो sperm है वो आगे बढ़तर के epididymis में आएगा epididymis से was difference में जाएगा यहां तक जैसे आया अब यहां उसको आगे बढ़ने का रास्ता ही नहीं है जब आगे बढ़ने का रास्ता नहीं है तो फिर sperm तो इद्रे रह गया ना sperm बढ़ी के बाहर आएगा कहा sperm तो बढ़ी के बाहर नहीं आ सकेगा sperm तो इद्रे रह गया और जब sperm यहां रह जाएगा बढ़ी के बाहर आएगा है नहीं तो इस पुरुस की जो वाइफ है उसको कभी बच्चा नहीं होगा जब इसमें इस्पर्म बाहर आ ही नहीं पा रहा है तो इसकी जो वाइफ होगी उसके बड़ी में इस्पर्म नहीं पहुँचेगा और जब sperm नहीं पहुँचेगा तो wife को कभी बच्चा नहीं होगा हम इसको पुरुष नस्बंदी कहता है अब यहाँ पर मन में कही तरह का सवाल होता है कि जब sperm आगे बढ़ेगा नहीं तो उस sperm का होता क्या है क्योंकि testis में तो sperm बनते रहेगा तो फिर वो sperm जाएगा तो जाएगा कहाँ जब रास्ता बंद हो गया तो sperm जाएगा कहा actual में जब testis पर बनता है वह sperm धीरे धीरे निकल करके E.P.R.D.M.S. में आएगा E.P.R.D.M.S. से जाएगा वास्डिफरेंस में अब वास्डिफरेंस में चुकि आगे का रास्ता बंद है तो धीरे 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 वास्डिफरेंस में कुछ समय तक रहेगा और कुछ समय तक रहने के बाद यह sperm धीरे धीरे मर जाएगा इसका Phagocytosis हो जाएगा यनकि यह जो sperm है यह यहाँपर नस्ट हो जाएगा और जब टेस्टिस का स्पर्म बड़ी के बाहर निकलता नहीं है तो टेस्टिस के अंदर में स्पर्म का प्रोडक्शन भी सुलो हो जाता है इस पर्म बनेगा बहुत कम-कम और जो भी स्पर्म बनेगा वो इतना साही रास्ते में गलूल करके हो जाता है खतम, उसको अब्जॉर्ब कर लिया आता है, लेकिन इसके आगे स्पर्म जाता नहीं है अब कुछ सवाल ऐसा मन में आ सकता है, कि क्या इसमें सीमेन बनेगा या नहीं? तो एक्सवल में सीमेन बनता है, मेल के पेनिस के युरित्रल औरिफिस से सीमेन बाहर आएगा दियान से समझ लेना क्या बोल रहा है? यह जो वासेक्टोमी है, वास डिफरेंस को कट करके धागे से बांध दिया गया इस्पर्म बड़ी से बाहर नहीं निकलेगा, लेकिन सीमेन बाहर आएगा, सीमेन में इस्पर्म नहीं होगा एक फ्लूविड, एक लिक्विड बाहर आएगा, जैसे कि मेल में सीमेन डिशार्ज होता है ना sexual activity के दोरान सिमेन का discharge होता है सिमेन में कितना चीज़ रहता है दो तरह का चीज़ sperm plus seminal plasma पढ़े देना हम लोग इस सिमेन में दो चीज़ है sperm plus seminal plasma तो सिमेन तो बाहर आएगा लेकिन उसमें sperm नहीं रहेगा यानि मुख्य रूप से seminal plasma ही रहता है तो seminal plasma के पर हम लोग पढ़े थे कि यह जैसे seminal vagical है दो पीस यह prostate gland है यह copper's gland है इन तीनों type के gland का जो secretion है वो कहलाता है seminal plasma और यहां से बनता है sperm तो यदि sperm और seminal plasma mix होगा तो वो कहलाएगा क्या सिमें लेकिन जब यहां पर यह watch difference को cut करके धागे से बन दिया गया तो फिर यह sperm तो बड़ी से बाहर आएगा नहीं लेकिन कि sexual activity के दोरान यह जो seminal vagical है यह prostate gland है यह copper's gland है तीनों से secretion निकलता है और वो एक सिमें की रूप में बाहर आएगा हलांकि इस सिमें में sperm नहीं होगा तो sexual activity में किसी प्रकार का कोई रुकावट नहीं आता है ऐसा नहीं है कि यह vasectomy कराने के बाद sexual activity नहीं हो पाएगा या फिर penis का erection नहीं हो पाएगा इसी कोई बात नहीं है sexual activity निशित रूप से होती है penis का erection भी होता है सिमें भी बाहर आता है बस अंतर बस इतना सा है कि उस सिमें में sperm नहीं रहेगा और जब इस पर्म नहीं रहेगा तो इसकी wife को संतान नहीं हो पाएगा फिर है tubectomy यह जो tubectomy है इसमें क्या करता है कि female यह female के लिए medium होता है तो एक छोटा सा operation करके female के दोनों साइड के फिलोपियन tube को कट करके धागे से बांद दिया जाता है और ऐसा करने से क्या होगा ओभरी में बना हुआ ओभम रिलीज होगा तो यहां तक पहुँचेगा और जब वजीना में sperm पहुचेगा तो sperm धीरे धीरे फिलोपियन tube के इस होट तक पहुचेगा sperm यहां रह गया ओभम यहां रह गया sperm ओभम का दोनों का connection टूट चुका है तो जब sperm औभन दोनों का connection टूट गया, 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 जब sperm औभन नहीं हो पाता है, pregnancy का chance बिलकुल खतम हो जाता है, अब यहां भी मन में कुछ सवाल आ सकता है, कि फैलोपियन ट्यूब को जब कट कर दिया जाता है, तो क्या उसमें period आएगा यही नहीं, यहीं कि menstrual cycle होगा या नहीं, तो menstrual cycle होगा, menstrual cycle में कहीं कोई दिक्कत नहीं होता है, क् कि menstrual cycle hormone के वज़ोस होता है, और hormone blood circulation से फैलता है, तो hormone तो पुरा बड़ी में फैल ही जाएगा, ओवरी में जो सब hormone बना, वो इस पार्ट में पुरा में फैल जाएगा, पिटू टीग लेंड में जो सब hormone बना, वो भी blood के माधियान से पुरा बड़ी में आ जाएगा, तो period स तो male इस method का यूज़ कर ले, या फिर female इस method का यूज़ कर ले, और male फिमेल दोनों में से कोई एक अगर इस surgical method यानि की sterilization method का यूज़ कर ले, तो फिर उसमें birth control जीवन भर के लिए हो जाता है, इस method का यूज़ करने से एक नुकसान ये हो सकता है, कि माल लिया कि किसी का दो बच्चा पूरा हो गया, ठीक है, अब उसको आगे future में कभी बच्चा नहीं चाहिए, जब बच्चा नहीं चाहिए, तो surgical method का male फिमेल के दोरा यूज़ कर लिया गया, लेकिन संजोग से ऐसा कुछ हुआ, कि दोनों बच्चा डेथ कर गया, कुछ ऐसा घटना घट जाए, क कि दोनों बच्चा डेथ कर जाए, तो अब पती पतनी को पहले दो बच्चा था, और दो बच्चा होने के बाद उसने surgical method का यूज़ किया, लेकिन उसका दोनों बच्चा संजोग से कुछ रीजन से दोनों बच्चा खताम हो गया, अब उसको तो फिर से बच्चा चाहिए, तो जब दोबारा बच्चा सकता होता है, तो इस method को reverse करना बड़ी मुश्किल है, लगभग लगभग ये reverse होता नहीं है, जो नली कट हो चुका है, उसको फिर से जोडने का परियास किया जाए, तो लगभग लगभग ये जोडता नहीं है, और अगर जोडे भी, तो रास्त ब्लॉक होने का पुरा चांस रहता है, जनकि sperm ठीक से पास नहीं कर सकेगा, और भम भी ठीक से पास नहीं कर सकेगा, तो अगर इस method का एक वार यूज कर लिया जाए, और फिर दुवारा इसको अगर reverse करने का परियास किया जाता है, तो reversibility का चांस यहां पर लगभग नहीं क बरावर रहता है, तो यह एक इससे दिक्कत है कि अगर कभी बच्चा खतम हो जाए, बच्चा मड़ जाए, तो इस method को reverse नहीं किया जा सकता, तो फिर वार दिक्कत हो जाएगा, तो अमीद है कि यह surgical method या sterilization समझ में आया होगा, वासectomy में किस नली को काटते हैं, वास डिफ देना है, क्या क्या लिखे हैं, most popular contraceptive methods in world, अगर पूरे विस्प की बात करें, तो पूरे विस्प में सबसे ज़्यादा popular contraceptive methods कौन है, तो वह है male condom, यहनकि पूरे वर्ड में सबसे ज़्यादा जो contraceptive methods use किया जाता है, वो है male condom, इसके बाद, most popular contraceptive methods in India, अगर अपने दे ज़्यादा यूज किया जाने वाला, जो contraceptive methods है, वो है copper tea, तिक है, copper tea, अगर अपने देश की बात करें, तो सबसे ज़्यादा इसा कुछ सना सकता है, कि अपने देश में सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला, सबसे ज़्यादा popular contraceptive methods कौन है, तो हम बोलेंगे क्या copper इससे बता दें कि जोigramin area की जो females होती है वो ज्यादा करके copper tea का यूज करती है और जो सहरी area की जो females होती है वो ज्यादा करके oral contraceptive pills और वो या तो д-tablet खाएगी या तो माला एन टेबलेट खाएगी या फिर सहली टेबलेट का यूज़ करती है तो सहरी छेतर में जो popular contraceptive method है वो है oral contraceptive pills और जो grammy छेतर है वहाँ पर जो ज़्यादा popular contraceptive method से वो है copper tea तो उसका region यह है और अपना जो देश है यह गाउं का देश है यहाँ पर सहर से ज़्यादा गाउं है बड़ा area हो जाता है गाउं का तो वहाँ पर ज़्यादा महिलाएं है तो ज़्यादा महिलाओं के दोरा copper tea यूज़ के आता है लेकिन जो सहर की महिलाएं है जो की ज़्यादा पढ़ी लिखी होती है और उसको tablet का जानकारी होता है जब tablet का जानकारी रहेगा तो वो tablet का यूज़ कर लेती है लेकिन गाउं में जो महिलाएं है वह बहुत ज़्यादा पढ़े लिखी नहीं होती है उसको tablet का सई से जानकारी नहीं होता है किस tablet को कब खाना है, कब छोड़ना है या period कितने दिनों में पूरा हो रहा है इसकी भी जानकारी ठीक से नहीं होती है तो इस वज़ा से जो गाउं की जो महिलाए है वो copper tea का सिदा यूज़ करती है जो सहर की महिलाए है वो oral contraceptive pills का यूज़ करती है तो यदि को सनाया कि इंडिया में सबसे ज़्यादा popular contraceptive methods कोन है तो हम बोलेंगे सिदा copper tea अगर gramyn area के बारे में पूछा जाए तो भी copper tea बोलेंगे शहरी area के बारे में पूछा जाए तो फिर बोल देंगे हम oral contraceptive pills इसके बाद है most effective contraceptive methods जिनकी सबसे ज़्यादा प्रभावी contraceptive methods कोन है जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव प्रभावी ज आफी ज़्यादा चांस रहता है फिर पढ़े barrier contraceptive methods तो इसको भी failure होने का चांस रहता है फिर हम लोग पढ़े chemical contraceptive methods इसको भी failure होने का चांस रहता है और last में पढ़े surgical या sterilization contraceptive methods तो ये जो surgical method है या sterilization जो method है जिसमें कि हम लोग vasectomy देखे ट्यूबेक्टोमी देखे ये सबसे ज़्यादा प्रभावी है अगर इस method का अगर एक बार use कर लिया जाए तो फिर confirm हो जाएंगे कि अब बच्चा होने वाला नहीं है बर्त control हो गया बाकि किसी भी method का अगर use करते हैं तो उसमें pregnancy का chance बना रहता है कुछ-कुछ percent pregnancy का chance बना रहेगा लेकिन अगर एक बार surgical method का use कर लिया जाए तो हम confirm हो जाते हैं कि अब pregnancy का कोई भी chance नहीं है तो सबसे ज़्यादा जो effective method है वो है surgical method या फिर sterilization जो कि हम लोग देखे वासेक्टोमी होता है और tubeक्टोमी होता है तो सायद हमको लगता है यहाँ पर हमारा ये topic complete हो चुका है आप अगर notes लेना चाहता है तो फिर आप telegram group join कीजिए आपको telegram app में सर्च करना है universal biology और group आएगा आप खोद से उसमें जोइन हो सकते हैं telegram group पर आपको notes मिल जाएगा और instagram पर आप हमें follow कर सकते हैं मेरे हाथ का बनाएवा कुछ image अगर चाहिए diagram चाहिए तो फिर आप Instagram पर सर्च किजिए आनंद यह मेरा username है link आपको description में मिल जाएगा वहां साफ हमको वहां जाकर follow कर सकते हैं अभी हम हर page का screenshot क्लिक करवा देते हैं आप इसका भी screenshot ले सकते हैं ठीक है हम हट जाते हैं यहां से हम हट जाते है screenshot ले सकते हैं यहां से के इसका भी क्लिक करना है इसका भी क्लिक करना है के इसका भी क्लिक करना है इसका भी क्लिक करना है तो हमारा यह topic हो गया complete और हम लोग अगले वीडियो में मिलने वाले हैं MTP medical termination of pregnancy के साथ यानि कि हम लोग जानेंगे कि gestation period पूरा होने के पहले बच्चे को किस तरह से मा के uterus के अंदर ही nest कर दिया जाता है यदि बच्चा नहीं चाहिए कोई pregnant हो चुकी है तो फिर उस बच्चे को कैसे nest किया जाएगा इसका बेदी हम लोग जानेंगे और कहां तक ये legal है कहां तक ये unlegal है इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे तो ठीक है आज का class यहां complete होता है हम लोग मिलते हैं अगे class में तो तक मन लगा करके पढ़ते रहे है All the best